नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Gour Study में। आज की इस वीडियो में हम 17 और 18 मई 2022 के मध्यप्रदेश करेंट अफेयर्स के बारे में चर्चा करेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा आखिर तक जरूर देखिएगा और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ के लिए आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसमें आपको पीडीएफ मिल जाएगी। चलिए हम जान लेते हैं हमारे कल के प्रश्न का उत्तर। हमारा प्रश्न था, किस जिले में ऑटोमोबाइल के लिए एशिया के सबसे लंबे हाई स्पीड ट्रैक का निर्माण किया गया है? तो इसका जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन नंबर ए, इंदौर में। चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का मध्यप्रदेश करेंट अफेयर्स। लेकिन अभी तक अगर आपने Gour Study को सब्सक्राइब नहीं करा है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। हमारा आज का पहला प्रश्न है, मध्य प्रदेश के किस जिले में प्रदेश की दूसरी बड़ी अमूल फैक्ट्री बन रही है? हमारे ऑप्शन है रायसेन, इंदौर, उज्जैन या जबलपुर। तो इसका जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन नंबर सी, उज्जैन में। आप देख सकते हैं इस पर दैनिक भास्कर का कटआउट भी है कि उज्जैन में प्रदेश की दूसरी अमूल की फैक्ट्री का काम शुरू हो गया है। और ये अमूल की फैक्ट्री के अलावा भी उज्जैन में गारमेंट्स की दो फैक्ट्री भी चल रही हैं, जिन्हें बेस्ट कॉरपोरेशन पृथ्वा सिंटेक्स गारमेंट बना रही है। इससे करीब 8000 लोगों को रोजगार भी मिलेगा। और ये उज्जैन में ही एक मेडिकल डिवाइस पार्क भी बनाया जा रहा है। ये आप देख सकते हैं कि ये जो अमूल का प्लांट लगेगा ये करीब 400 करोड़ रुपए की लागत से बनाया जाएगा उद्योग उज्जैन के विक्रम नगर उद्योगपुरी में। ये हमारा अगला प्रश्न है, किस जिले की गौरांशी ने डेफ ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता है? हमारे ऑप्शन है भोपाल, जबलपुर, ग्वालियर या इंदौर। तो इसका जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन नंबर ए, भोपाल की। डेफ ओलंपिक में भोपाल की गौरांशी ने गोल्ड मेडल जीता है और यह इस इवेंट में इन्होंने बैडमिंटन इवेंट में ये स्वर्ण पदक जीता है। और मध्य प्रदेश की जो खेल मंत्री हैं यह है सुश्री यशोधरा राजे सिंधिया जी। और जो ये गौरांशी शर्मा है इनका संबंध भोपाल से है। ये हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में वन्य प्राणी अंगीकरण अभियान योजना के तहत पन्ना और रिद्धि को किस बैंक ने गोद लिया है? हमारे ऑप्शन है Bank of India, Central Bank of India, Bharatiya State Bank या नाबार्ड बैंक। तो इसका जो सही उत्तर है वह है option number C, Bharatiya State Bank ने। ये आप देख सकते हैं कि वन्य प्राणी अंगीकरण अभियान के तहत जो भोपाल के वन्य राष्ट्रीय उद्यान में जो ये योजना चलाई जा रही है वन्य प्राणी अंगीकरण अभियान, इसमें जो भारतीय स्टेट बैंक है इसने जो नर बाघ पन्ना है और मादा बाघ रिद्धि, रिद्धि को एक साल के लिए गोद लिया है। और जो ये योजना है ये जनवरी 2019 से चलाई जा रही है और अब तक बयासी वन्य जीव प्राणियों को गोद लिया गया है, जिससे जो वन विभाग है इसे पैंसठ लाख रुपए की राशि प्राप्त हुई है। यह हमारा अगला प्रश्न है, संबल 2.0 पोर्टल का शुभारंभ किसने किया है? हमारे ऑप्शन है श्री नरेंद्र मोदी, श्री शिवराज सिंह चौहान, श्री महेंद्र सिंह सिसोदिया या डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा। तो इसका जो सही उत्तर है वह है option number B, Shri Shivraj Singh Chauhan ने। यह आप देख सकते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा संबल 2.0 पोर्टल का शुभारंभ किया गया है और इसके तहत उन्होंने सत्ताईस हजार अट्ठारह श्रमिक परिवारों को पांच सौ तिहत्तर करोड़ उनचालीस लाख रुपए की राशि भी प्रदान की है। और जो ये कार्यक्रम था ये मुख्य निवास जो कि मुख्यमंत्री जी का भोपाल में है वहां से ही किया गया था 16 मई को। ये हमारा अगला प्रश्न है, खेल एवं युवा कल्याण विभाग द्वारा कब से ग्रीष्मकालीन खेल प्रशिक्षण शिविर आयोजित किया जा रहा है? ये हमारे ऑप्शन है 15 मई, 16 मई, 17 मई या 18 मई। तो इसका जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन नंबर ए, 15 मई 2022 से। ये आप देख सकते हैं इस पर sport and youth welfare department का ट्वीट भी है कि खेल एवं युवा कल्याण विभाग द्वारा निर्णय लिया गया है कि जिला एवं विकास खंड स्तर पर 15 मई से 30 जून तक ग्रीष्मकालीन खेल प्रशिक्षण शिविर आयोजित किया जा रहा है। तो मध्य प्रदेश की खेल एवं युवा कल्याण विभाग मंत्री हैं यशोधरा राजे सिंधिया। अब हम करेंगे 16 मई 2022 के मध्य प्रदेश करेंट अफेयर का रिवीजन। हमारा प्रश्न था, हाल ही में कहां पर मध्य प्रदेश पवेलियन का शुभारंभ किया गया है? तो यह किया गया है दुबई में। बारहवीं senior national women hockey championship 2022 का शुभारंभ कहां किया गया है? तो यह किया जा रहा है अभी भी भोपाल में ही। मध्य प्रदेश खादी ग्राम उद्योग बोर्ड द्वारा कौशल विकास कार्यक्रम के अंतर्गत कितने तरह के कोर्स पर निःशुल्क प्रशिक्षण दिया जाएगा? तो यह दिया जा रहा है 38 तरह के कोर्स पर। यह अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने 13 मई को किस शहर से स्टार्टअप पॉलिसी को लॉन्च किया है? तो इन्होंने किया है इंदौर के कन्वेंशन सेंटर से। अगला प्रश्न है, थाईलैंड में एशियन पैरा केनो चैंपियनशिप में प्राची यादव ने कौन सा पदक जीता है? तो प्राची यादव ने इसमें जीता है स्वर्ण पदक। और यह हमारा आज का प्रश्न है, इसका उत्तर आपको कमेंट में बताना है कि मध्य प्रदेश का सबसे भारी सैंतीस सौ किलो का महाघंटा किस मंदिर में स्थापित किया गया है?
ये हमारे ऑप्शन है पशुपतिनाथ मंदिर मंदसौर, राम राजा मंदिर ओरछा, महाकाल मंदिर उज्जैन या खजराना गणेश मंदिर इंदौर। इसका उत्तर आप सभी कमेंट में जरूर दें। तो ये था हमारा आज का मध्य प्रदेश करंट अफेयर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत।